स्वागत है सभी दर्शकों का Gilaula Shravasti news channel में। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन दबा ले ताकि सभी खबरों की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। खबर उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद की सियासी खबर आपको बता दें कि जो इस वक्त की बड़ी खबर है कि कल श्रावस्ती जनपद में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का कार्यक्रम है। कल दिन में एक बजे के करीब श्रावस्ती जनपद के मुख्यालय भिनगा के जिला पंचायत ग्राउंड में पहुंचेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और वहां पर एक विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे। श्रावस्ती में दो विधानसभा हैं, जिसमें विधानसभा 290 श्रावस्ती से भाजपा ने अपनी विधायक रामफेरन पांडे को टिकट दिया है और विधानसभा दो सौ नवासी से भाजपा के पदम सेन चौधरी को टिकट दिया है। तो दोनों विधानसभा को जिताने के लिए दोनों लोगों के समर्थन में कल मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ स्वयं भिनगा पहुंचेंगे और एक विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे। और सभी लोग जानते ही होंगे कि श्रावस्ती जनपद में 27 फरवरी को मतदान होना है और इससे पहले जो बड़े-बड़े नेता वो अपने सभी प्रत्याशियों को जिताने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं। आप लोगों ने देखा ही होगा कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव आज श्रावस्ती पहुंचे और अखिलेश यादव ने कहा कि आगामी 11 मार्च को नतीजे आ जाएंगे और भाजपा पूरी तरीके से उत्तर प्रदेश से साफ हो जाएगी। और उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने लिए गोरखपुर का टिकट पहले ही बुक करवा रखा है। 11 तारीख के बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की विदाई हो जाएगी। तो ऐसे ऐसे तंज कसे समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने, तो इसका जवाब देने के लिए स्वयं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कल श्रावस्ती आ रहे हैं, आकर जनसभा को संबोधित करेंगे। और देखने वाली बात यह होगी कि कल सब वह किस तरीके से अखिलेश यादव पर निशाना साधते हैं और क्या कुछ मंत्र देते हैं जनता को, किस तरीके से वह विधानसभा की दोनों सीटों को जिताने का मंत्र देंगे, ये देखने वाली बात होगी। तो बने रहिएगा तब तक के लिए हमारे चैनल के साथ, क्योंकि हर खबर आपको हम अपडेट करेंगे सबसे पहले।